अतरंगी लोगों के कारणामे देखने के लिए त्यार हो जाएए इन अतरंगी लोगों को हमने इंटरनेट से ढून ढून के निकाला है इनकी पागलपंती को देखकर आप हस हस कर बेहाल हो जाएंगे तो इस कमाल की वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो ये भाई साहब ताओ जी से कहते हैं कि अगर आपको कोई परिशानी नहीं है तो क्या मैं एक सिगरेट पी सकता हूँ दोस्तो लोग ट्रेन में क्या क्या लेकर चले जाते हैं जर्ण देखिए कि कैसे ये भाई साहब इतना भारी भर कम समान ट्रेन के अंदर डाल ले हैं लगता है कि ये अपनी पूरी खेती उखाड़ कर कहीं और सिफ्ट हो रहे हैं आजकल के निबा निबी एक से बढ़कर एक कारणामे कर रहे हैं अब जैसे कि इन दोनों को देख लीजे कैसे ये दोनों एक ही पैंट में घुस गए हैं मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये बातरूंग कैसे करते होंगे दोस्तो आजकल महंगाई बहुत जादा हो गई है इसलिए ये लड़किया अपना पैसा बचाने के लिए एक ही रिक्षे में बैट कर आई है लेकिन कमाल के बाद तो ये है कितनी सारी लड़किया एक ही रिक्षे के अंदर कैसे बैट गई भाई इतनी तो आटों में जगा भी नहीं होती है जितनी लड़कियां ओठों से निकल नहीं है यहाँ पर एक गेम चला था जहाँ पर अंटियों को बैठा कर अंकल खीच रहे थे लेकिन फिर जब अंकल बैठते हैं तो यह अंटियां उन्हें खीची नहीं पाती है यहाँ यह मोतरमाइन भाई साहब से पूछती है कि क्या कभी आपने किसी लड़की से प्यार किया था तो इस पर यह भाई साहब कहते हैं कि हाँ प्यार किया था लेकिन जब उसका मेकब उतरा तो वो लड़की मेरी नजरों से उतर गई भाई उस लड़की के बारे में ये गाना बिल्कुल सूट करता है यहां ये दोनों अपना मुबाइल फोन रखते हैं और वीडियो बनाने के लिए सामने आकर बैठने लगते हैं लेकिन ये मोतरमा जैसे ही यहां बैठती हैं बेचार ही गिर जाती है दोस्तो आजकल कोचिन सेंटर के फिस कुछ जादा ही बढ़ गए हैं इसकी वज़ा ये है अरे भाई कुई तो रोक लो इन लड़कियों को दोस्तो जैसे जैसे टेकनोलजी आगे बढ़ ला है वैसे वैसे ममिया भी एडवांस होती जा रही है जरा देखे कि आजकल की ममिया अपने बच्चों को कैसे समालती है मोतरमा अराम से किचन में काम कर रही है भाई ये मोहतरमा तो अपने बच्चे को साथ मिले कर सारा काम कर ले रही है सच में हमारा देश बदला है ये मोहतरमा इस बच्चे से पूछती है कि तुम बड़े होकर क्या करना चाहोगे तो इस पर ये लड़का जवाब देता है कि तुम्हारे जैसी लड़की पटाना चाहता हूँ दोस्तो ग्यान देने वाले भारत के हर एक चौरहे पे मिल जाते हैं ऐसे ही ये भाई सहाव इन लोगों को ग्यान दे रहे थे जरह सुनिये सस्ते शायर की सस्ती शायरी दोस्तो कहते हैं कि जैसी करनी वैसी भरनी ये महतरमा इस दुकान पे चोरी करने के लिए आई थी महतरमा दुकांदार से कहती है कि मैगी देना जब दुकांदार मैगी निकालना होता है तो महतरमा अपना मुवाइल फोन गलती से दुकान पर भूल जाती है और डबबा चोरी करकर जाने लगती है लेकिन इनकी चोरी पकड़ी जाती है ये महतरमा खानी का टिस्ट बता रही है और देखे कि वो टिस्ट कहां से आता है इन जनाब का मुबाइल फोन गिर जाता है जिसके बाद ये अपना मुबाइल अपने दोस्त को दिखाते हैं इनका दोस्त मुबाइल खोलता है और पूछता है कि मुबाइल कहां गिरा था भाई इस विचारे का तो मोई मोई हो गया दोस्तो पापा की परियां अक्सर पैंट से पैसे निकाल लेती हैं लेकिन ज़रा देखें कि ये पैसे कहां रखती हैं वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो अपने काजल का एड तो ज़रूर देखा होगा लेकिन जैसा एड़टाइजमेंट ये दोनों लड़कियां कर रही है इस बारे में काजल बनाने वाली किसी भी कमपनी ने कभी नहीं सोचा होगा इनके एड को देखकर आपकी भी हसी नहीं रुखेगी यहां यह मोतरमा कैट वौक करते हुए आ रही थी लेकिन कैट वौक करते करते इनकी चपली तुड़ियाती है दोस्तो यह मोतरमा बहुत ही दुखी है क्योंकि इनका कहना है कि सब अपने बाबू के साथ वीडियो बनाकर वाइरल हो रहे हैं लेकिन पता नहीं मेरा बाबू कहा रहे गया